हेलो दोस्तों, मैं रंजीत कुमार आपके लिए लेकर आया हूँ एक छोटी सी मोटिवेशनल कहानी। ये कहानी है एक फूटा घड़े की। ये कहानी एक मजबूत और एक फूटे घड़े की है। मजबूत घड़ा खुद को बेहतर और फूटा घड़ा खुद को कमतर समझता था। कैसे फूटे घड़े की सोच बदली और उसने अपने महत्व का एहसास हुआ, ये जानने के लिए देखते रहिए हमारी कहानी। एक समय की बात है, एक गांव में एक किसान रहता था। उसके पास दो घड़े थे। उन दोनों घड़ों को लेकर वह रोज सुबह अपने घर से बहुत दूर बहती एक नदी से पानी लेने जाया करता था। पानी भरने के बाद वह उन घड़ों को एक बांस की लकड़ी के दोनों सिरों पर बांध लेता और उसे अपने कंधे पर लाद कर वापस घर तक लाता था। रोज सुबह उसकी यही दिनचर्या थी। दोनों घड़ों में से एक घड़ा सही सलामत था, लेकिन दूसरा घड़ा एक जगह से फूटा हुआ था। इसलिए जब भी किसान नदी से पानी भरकर घर तक पहुंचता, एक घड़ा पानी से लबालब भरा रहता और दूसरे घड़े से पानी रिसने के कारण वह घड़ा आधा खाली हो, हो चुका रहता था। सही सलामत घड़े को खुद पर बड़ा घमंड था। वह किसान के घर तक पूरा पानी पहुंचाता है। दूसरी ओर फूटा घड़ा खुद को नीचा समझता था और हमेशा शर्मिंदा रहता था कि वह किसी काम का नहीं है। उसे हमेशा अपने ऊपर गलानी महसूस होती थी कि उसके कारण किसान की पूरी मेहनत बेकार चली जाती है। एक दिन उस फूटे घड़े से रहा नहीं गया और उसने किसान से क्षमा मांगते हुए कहा, मालिक, मैं खुद पर बहुत शर्मिंदा हूँ। मैं ठीक तरह से आपके काम नहीं आ पा रहा हूँ। किसान ने पूछा, क्यों, ऐसी क्या बात हो गई? घड़े ने बताया, मालिक, शायद आप इस बात से अनजान हैं कि मैं एक जगह से फूटा हुआ हूँ और नदी से घर तक पहुँचते पहुँचते मेरा आधा पानी रिस जाता है। मेरी इस कमी के कारण आपकी मेहनत व्यर्थ चली जाती है। यह सुनकर किसान उस घड़े से बोला, तुम दुखी मत हो, बस आज बस आज नदी से वापस आते हुए मार्ग में खिले हुए सुंदर फूलों को देखना, तुम्हारा मन बहल जाएगा।
फूटे घड़े ने वैसा ही किया। वह रास्ते भर सुंदर फूलों को देखता हुआ आया। इससे उसका विचलित मन शांत हो गया। लेकिन जब घर पहुंचते ही उसने पाया कि वह पुनः आधा खाली हो चुका है तो उस पर फिर से उदासी छा गई। उसने किसान से अनुनय किया कि वह उसकी जगह कोई अच्छा और सही सलामत घड़ा ले ले। यह सुनकर किसान बोला, क्या तुमने ध्यान दिया कि बांस के जिस सिरे पर तुम बंधे रहते हो उस ओर के मार्ग में सुंदर फूल खिले हुए हैं, जबकि मार्ग के दूसरी ओर सूखी जमीन है। ऐसा नहीं कि मैं इस बात से अनजान हूँ कि तुम फूटे हुए हो। इस बात यह बात जानते हुए ही मैंने मार्ग के अंदर उस ओर सुंदर और रंग बिरंगे फूल लगा दिए। जब मैं नदी से पानी भरकर लाता हूँ तो तुम्हारे द्वारा उन फूलों को पानी मिल जाता है और वे सदा उस मार्ग को हरा भरा रखते हैं। तुम्हारे कारण ही वह मार्ग इतना सुंदर हो पाया है, इसलिए तुम खुद को कम मत आंको। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें क्या सीखने को मिलता है? कोई भी ऊंचा या नीचा नहीं होता। इस दुनिया में हर इंसान को कोई ना कोई एक किरदार मिला हुआ है जिसे हर कोई बखूबी निभा रहा है। इसलिए जो जैसा है हमें उसे वैसा ही स्वीकारना चाहिए और उसकी कमजोरियों के स्थान पर उसकी अच्छाइयों पर ध्यान देना चाहिए। तो आपको ये कहानी कैसी लगी? अगर कहानी आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही अच्छी अच्छी कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल ए टू स्टोरी को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।